Hi everyone, I am Rishika Singh and you are watching Samvidhanam on YouTube channel again. और आज हम बात करने वाले हैं इंडियन पीनल कोड अठारह सौ साठ यानी कि I P C के बारे में। और I P C में आज हम पढ़ेंगे crime और एसेंशियल ऑफ crime के बारे में। video को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम के चैनल पर फॉलो नहीं किया है तो इस video के डिस्क्रिप्शन में आपको Link मिल जाएगा, आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं डेफिनेशन ऑफ crime की तरफ कि अगर हम जनरल टर्म में बात करें तो crime क्या है। crime एक रॉन्ग है जो अफेक्ट करता है लार्ज सोसाइटी को, होल सोसाइटी को, which is declare to be prohibited which is declare to be prohibited and punishable by law, जो कि प्रोहिबिट किया गया है और पनिशेबल है लॉ के द्वारा, वही है crime. Blackstone, Kenny, Austin, Stephen, ये सारे लोग के अपने अपने व्यूज हैं, अपने अपने मत हैं, इन्होंने crime की डेफिनेशंस दी है। तो आइए पढ़ते हैं ब्लैकस्टोन को। ब्लैकस्टोन कहते हैं कि crime is an act, ये एक एक्ट कमिट किया गया है या ओमिट किया गया है in violation of a public law, in violation of public law ये कमिट किया गया है, ओमिट किया गया है। ये लॉ आइदर फॉरबिडिंग और कमांडिंग it, ये चाहे तो फॉरबिड कर रहा है या कमांड कर रहा है। अकॉर्डिंग टू स्टीफन, crime क्या है? Crime is an act forbidden by law, crime एक एक्ट है जो कि फॉरबिडन बाय लॉ है, which is at the same time, और वो उसी समय रिवोल्ट करता है moral sentiment of the society को, जो कि मोरल सेंटिमेंट है सोसाइटी का, उसको ये रिवोल्ट करता है। अकॉर्डिंग टू केनी, केनी कहते हैं कि crime are wrong whose sanction is punitive, जिसका सैंक्शन जो है वो दंडनात्मक है, and is no way remissible by the any public any private person, ये रेमिसिबल नहीं है, यानी कि इसकी माफी नहीं है किसी प्राइवेट पर्सन के द्वारा। बट अगर ये रेमिसिबल होता भी है तो ये सिर्फ रेमिसिबल कर सकता है क्राउन, ये उसकी बात करता है, but is remissible by crown alone if remissible at all. Crime की बात करें तो I P C में जो ऑफेंस वर्ड का यूज किया गया है सेक्शन चालीस में, उसको पढ़ने के लिए आप अपने बेयर एक्ट्स को ओपन करिए ताकि आप मेरी चीजों को समझ पाए। Offence denote a thing that is punishable by Indian Penal Code और any local law और any special law। कोई भी चीज अगर पनिशेबल है तो वो हो गया ऑफेंस, ठीक है। तो अब हम चलते हैं एलिमेंट्स ऑफ crime की तरफ। एलिमेंट्स ऑफ crime में कौन करता है crime? एक पर्सन या ह्यूमन बीइंग, उसका उसके पीछे इविल इंटेंशन होता है और इविल इंटेंशन उसका किसी ओवर्ट एक्ट यानी कि एक्ट और ओमिशन से दिखता है और इससे पहुंचती है Injury किसी अदर पर्सन को, ठीक। तो अब हम चलते हैं ह्यूमन बीइंग और पर्सन पहले एलिमेंट की तरफ। ह्यूमन बीइंग और पर्सन में कौन कौन व्यक्ति आते हैं? अगर हम पहले हिस्टोरिकल टाइम की बात करें, एंशिएंट टाइम की, तो कुछ एविडेंस हैं ट्रायल और पनिशमेंट के एनिमल्स के, ठीक। लेकिन जैसे जैसे men'srea का डेवलपमेंट हुआ, ये बताया गया कि जो एनिमल्स हैं उनका एविल इंटेंशन नहीं होता, ठीक। तो तब उनको एक्सक्लूड कर दिया गया ये ह्यूमन बीइंग के पोर्शन से। अब इसमें कौन आता है? पर्सन।
पर्सन जो कोई कमिट किया हो, कोई एक्ट कमिट किया गया हो और वो person under the legal obligation हो और should be fit for the award of appropriate punishment, और जो कि फिट हो जिसको पनिशमेंट दिया जा सके वो आ जाएगा ह्यूमन बीइंग के अंडर। अब हम चलते हैं men'srea की तरफ। men'srea जो कॉन्सेप्ट है बहुत वाइडर है, ये ipc में कहीं पे भी डिफाइन नहीं है कि men'srea क्या है, लेकिन men'srea के बिना crime होता ही नहीं है। men'srea के men'srea को समझने के लिए हम तीन मैगजीन्स को पहले समझते हैं कि तीन मैगजीन्स इस पर बेस्ड हैं। वो कहते हैं Actus non facit reum nisi mens rea. इसका मतलब है कि act itself does not make a man guilty unless his intention are so. अगर किसी पर्सन का इंटेंशन नहीं है और उसने कोई एक्ट किया है तो अकेले जो एक्ट है वो मान लिया नहीं जाएगा कि वो ऑफेंस है या crime है। ठीक, एक दूसरा मैक्सिम है जो कहता है actus me invito factus non est mens actus. इसका मतलब है an act done by me against my will is not an act at all. कोई भी एक्ट किया गया हो जो मेरे द्वारा किया गया है और वो अगेंस्ट my will है, मेरे विल के अकॉर्डिंग नहीं है, बल्कि मुझे ये फोर्सफुली मैंने ये कार्य किया है, तो ये क्रिमिनल एक्ट के अंदर नहीं आएगा, ये एक उसका एक्सेप्शन हो जाएगा। ठीक, अब हम पढ़ते हैं nullum crimen sine lege nulla poena sine lege. इसका मतलब है कि there must be no crime or punishment except in accordance with the fixed predetermined law. अगर कोई भी crime और पनिशमेंट तब तक नहीं मानी जाएगी तब जब तक कि उसका एक प्रीफिक्स्ड डिटरमाइंड लॉ नहीं है। ठीक है, कोई भी लॉ नहीं बना है, कोई भी नया लॉ नहीं है, कोई नया crime आ गया तो वो crime तो नहीं है एट that date, but जब लॉ बन गया उसके बाद वो crime हो जाएगा। ठीक, तो हम ये समझ गए कि men'srea है क्या। men'srea को डिफाइन करें तो it is a state of mind which is prohibited by law. Mens का मतलब होता है state of mind and rea का मतलब होता है which is prohibited by law. तो men'srea वही है। तो men'srea जो ipc में इसकी एप्लीकेबिलिटी कहाँ कहाँ है, तो men'srea कहीं पे भी डिफाइन नहीं है, लॉर्ड मैकाले ने इन्हें कहीं पे भी डिफाइन नहीं किया, बट जो वर्ड उन्होंने कई कई सेक्शंस में यूज किए हैं जैसे voluntarily, intentionally, dishonestly, fraudulently, knowingly, rashly और नेग्लिजेंटली, ये सारे शो करते हैं इविल माइंड किसके, एक्यूज के शो करते हैं। ठीक है, और in the chapter of general exception, general exception के चैप्टर में कुछ सर्कमस्टांसेस बताए गए हैं कि जहां men'srea एब्सेंट है वहां कोई भी क्रिमिनल लाइबिलिटी अराइज नहीं होती।
ठीक है। या फिर आ, देखते हैं हम जनरल एक्सेप्शंस में, जैसे कोई माइनर काम कर देता है बट वो नहीं समझता कि नेचर और नेचर क्या है उस एक्ट का, उसका कोई गिल्टी माइंड नहीं होता बट फिर भी वो चीज़ें कर देता है, तो वो जनरल एक्सेप्शंस में आ जाएगा। ठीक, तो ये हम समझ गए कि men'srea क्या है। men'srea पे एक केस आया था R versus Prince eighteen seventy five का केस था, जिसमें कि प्रिंस ने एक गर्ल को अपने साथ वो लेके गया, उसको लगा कि वो अठारह साल की है, ठीक है, लेकिन वो गर्ल थी सोलह साल की। तो उसने प्लीड किया कोर्ट में कि ये जो लड़की है अठारह साल की है, ये इस नॉलेज से मैं उसको लेके गया, लेकिन कोर्ट उसकी जो डिफेंस है उसको मानती नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद केस आता है r vs tolson का अठारह सौ नवासी का, जिसमें ज्यूरी ने एक्सेप्ट किया था कि जो डिफेंस है वो रीजनेबल बिलीफ पे है, ठीक है। इसमें मिसेस टॉलसन को एक्यूज किया गया कि जो मिसेस टॉलसन है उनकी पहली शादी के कॉन्टिन्यूएंस में उन्होंने मिस्टर टॉलसन से शादी की, लेकिन मिस्टर टॉलसन से मिसेस टॉलसन ने कहा कि जो उनकी पहली शादी थी उसका जो हस्बैंड था वो मर गया, ठीक। तो ये जानते हुए ये केस हुआ था और इसमें कोर्ट ने उनके डिफेंस को मान लिया था। फिर एक केस आया था State of Maharashtra versus Ahmed George nineteen sixty five का, जिसमें ये हेल्ड हुआ कि अनलेस, जब तक कि स्टैट्यूट एक्सप्रेसली और इम्प्लाइडली एक्सक्लूड नहीं करता men'srea को as a constituent part of a crime, a person should not be guilty person should not be guilty found guilty of an offence unless he his mind is guilty. ठीक, जब तक स्टैट्यूट एक्सप्रेसली या इम्प्लाइडली एक्सक्लूड नहीं कर देता men'srea को कि ये कॉन्स्टिट्यूएंट पार्ट है crime का, तब तक कोई भी पर्सन गिल्टी नहीं होगा किसी भी ऑफेंस का, तब तक कि जब तक कि उसका गिल्टी माइंड ना हो। ठीक, तो men'srea के आ, कुछ काइंड्स हैं, स्पेसिफिक काइंड्स हैं, हम उसको भी जान लेते हैं कि वो क्या है। men'srea में के स्पेसिफिक काइंड्स हैं इंटेंशन, मोटिव, नॉलेज और रीजन टू बिलीव। तो जो इंटेंशन है वो कैसे पता चलेगा कि किसी पर्सन का इंटेंशन है वो काम करने का, ये हम इंटेंशन को कैसे डिफाइन करें? इंटेंशन कहीं पर भी डिफाइन नहीं है, बट ये कहता है कि it is a desire of a person, ये डिजायर है किसी पर्सन का to produce a particular consequence, कि कोई कॉन्सिक्वेंस प्रोड्यूस करने का ये किसी पर्सन का डिजायर है, ठीक। और कोई भी crime करता है तो उसके पीछे मोटिव तो जरूरी होता है कि मोटिव क्या है उस crime के पीछे। तो motive is the purpose behind committing any offence, ठीक। लेकिन जो मोटिव है ये एसेंशियल एलिमेंट नहीं है crime का। ये मोटिव जो है जब पनिशमेंट दी जाती है तब देखा जाता है कि जो एक्यूज्ड है वो किन्हीं कारणों की वजह से उसने ये crime किया, और कोर्ट ये देखती है, अगर उसको कारण उसको समझ में आता है तो उसकी पनिशमेंट को कम या ज़्यादा कर सकती है।
पर ये एसेंशियल एलिमेंट नहीं crime का है और इसके बेसिस पे उसकी पनिशमेंट खारिज नहीं करी जाएगी। ठीक है, ये हो गया मोटिव। नॉलेज हो किसी पर्सन को कि वो जो काम कर रहा है वो गलत है, तो ये मान लिया जाएगा कि पर्सन का इंटेंशन था, इविल माइंड था उसमें। ठीक, और किसी पर्सन का रीजन टू बिलीव, रीजन उसके पास रीजन है ये बिलीव करने के लिए कि जो कर रहा है वो गलत है, तो ये भी मान लिया जाएगा कि उसका एक रियल इंटेंशन था। ठीक, आ, हम अब ये men'srea समझ चुके हैं। men'srea के कुछ केसेस से भी हम समझ गए कि men'srea रिक्वायर्ड है कि नहीं रिक्वायर्ड है। कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां men'srea प्रूफ करना रिक्वायर्ड नहीं है, जैसे कि फूड एडल्ट्रेशन का केस हो गया, बाइगेमी हो गया, तो ये अपने आप में ही बता देता है कि पर्सन का इंटेंशन है या नहीं। ठीक है, पब्लिक न्यूसेंस का केस है, किडनैपिंग है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है, ये सारी चीज़ें एग्जाम्पल्स हो गई। हम चलते हैं तीसरे एलिमेंट की तरफ। जो तीसरा एलिमेंट है वो है Actus reus. जो भी माइंड में चल रहा है, अगर सिर्फ माइंड में ही चल रहा है, उसका कोई पर्सन ने एक्ट में उसको नहीं किया तो वो तो crime होगा ही नहीं। ठीक है, crime होने के लिए Actus reus और men'srea दोनों होने का ज़रूरी है कि हमारे दिमाग में जो चला उसको हमने ओवर्ट एक्ट किया, उस पर एक्ट किया, कोई ओमिशन किया, तो वो बन जाएगा Actus reus. ठीक है, जो इलीगल ओमिशन होता है वो भी इसके अंदर आता है। जो गिल्टी इंटेंशन है उसके परसुएंस में अगर हम कोई कार्य करते हैं, कोई ओवर्ट एक्ट करते हैं, वो Actus reus कहलाता है। Actus reus इंक्लूड करता है single act, series of act, illegal omission, series of illegal omission, series of act plus series of illegal omission. ये पांच चीज ये इंक्लूड करता है according to section thirty two and thirty three of Indian Penal Code. और इस पे केस आया था इलीगल ओमिशन पे, Om Prakash versus state of Punjab. चलते हैं चौथे एलिमेंट की तरफ, जो Injury है, injury to human being. Injury किसको कॉज हुई है? ह्यूमन बीइंग को। ये फोर्थ रिक्वायरमेंट है, एसेंशियल एलिमेंट है crime का। ठीक है, अगर किसी पर्सन को Injury ही नहीं हुई है तो वो crime की डेफिनेशन में आएगा ही नहीं। Injury हुई है तभी हम जाएंगे अपने राइट्स को इन्फोर्स कराने। तो Injury जो हुई है वो कैसी हुई है? किसी पर्सन के बॉडी पे हुई है, माइंड पे हुई है, रेपुटेशन या प्रॉपर्टी पे हुई है, तो वो Injury की डेफिनेशन में आ जाएगा, जो section forty four of Indian Penal Code eighteen sixteen में डिफाइन है। होप सो आपको आज का video और आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी video अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स कीजिए, और अगर आपको कोई भी queries है तो आप इंस्टा पे मुझे डायरेक्टली Dm कर सकते हैं। Thank you for watching my video.